इस तरीके से हमने यह पढ़ा कि किसी भी developed country के लिए अगर हम यह चाहते हैं कि वो country developed हो जाया तो सबसे first goal होता है कि उसकी income अच्छी हो अगर सबसे जाधा income है जिसका एक criteria fix दिया गया है कि suppose US dollar के according 12,000 अप्रॉक्स उसकी income है परेनम तो वो एक developed country में count होती है लेकिन सिर्फ development का reason income नहीं होती है कुछ other criteria भी होते हैं when we looked at individual aspiration and goals अब हमने हमारे development के बात की थी तो हमने एक higher income के बात की थी जिस person की income अच्छी होती है तो वो यह कहता है कि मैं develop do में progress हो रही है मैं success हो रहा हूं लेकिन उसके अलावा भी हमने यह देखा था कि कुछ लोगों का यह साब कि हमें security respect or equal treatment freedom यह सब मिले उसे development का जाता ह है same हमारी country में भी होता है so we found that people not only think of better income but also have goals such as security respect for others equal treatment freedom etc in mind similarly when we think of a nation or a reason so हम अपने nation के बारे में सोचते हैं हम अपने area के बारे में सोचते हैं we may be besides average income think of other equal important attributes तो हम उस वक्त यह भी कह सकते हैं कि हम income के साथ साथ उसको साथ में रखते हुए इन सब चीजों के बारे में भी सोचे कि हमारे इंडिया में हमारे देश में equality होनी चाहिए freedom होनी चाहिए respect होनी चाहिए और हमारे लिए security भी होनी चाहिए तब जाके वह country develop मानी जाती है what could these attributes be let us examine this through an example so यह सारे जो हैं किस तरीके से हम examine कर सकते हैं क्या क्या होने चाहिए तो हम यहां पर देख सकते हैं टेबल दे रखिए per capita income of select states हमारा जो स्टेट से इंडिया के हरियाना केरला बिहार इनकी कुछ per capita income दे रखिए इसके साब से इसकी 1,80,174 है और केरला में 1,62,475 है बिहार की सबसे कम है 34,409 तो इसका बहुत बड़ा स्टेट से और इसका बहुत बड़ा रीजन्स है करॉप्शन इस बहुत जादा है वियार में एक्चुली इस फीगर्स आर ऑफ पर capita net state domestic product at current prices for 2016 and 17 let us ignore चलो इसको छोड़ते हैं what is complicated term exactly means इसका means क्या है we can take it to be the per capita income of the states हम जब पर capita income देखते हैं कि हर सल किस तरीके से इंकम हो रही है so we find that of the three haryana is the highest per capita मैंने आपको यह बताया कि चो हर्याना है उसके सबसे जादा है तो हर्याना इन तीनों में से सबसेदा डिवलप पहना चाहेगा लेकिन बिहार की है उसकी सबसे कम है अगर हम इनका आवरेज निकाले तो परसन जो है एक परसन हर्याना में अप्रॉक्स वन यह में कित्ता कमा लेता है वन लेक्ट थाओजन वन हंग्रेट सेवन लेकिन बिहार में सिर्फ 34,490 कमा पाता है अगर हम इसको डिवलप्मेंट की थू देखें तो हर्याना विल बी इंक्म को लेकर डिसकर्शन इसके अलावा यह यहाँ पर देखो कि इस इंकम के अलावा क्या क्या गया है जो प्रॉब्लम में हमें फेस करनी पड़ती है infant mortality rate per 1000 leave birth हमारे हम देखते हैं वही हर्याना केरला बियार सेम स्टेट हमने लिया है जो 1000 पर हमारे बच्चे पेदा होते हैं उस पे हर्याना में अप्रोक 30 बच्चे ऐसे हैं जो एक साल से पहले ही मर जाते हैं केरला में बिल्कुल 3rd परसंट थर्ड पार्ट कम हो गया सिर्फ 10 बच्चे ऐसे होते हैं जो मर जाते हैं एक साल पूरा होने से पहले और बिहार में सबसे जादा होता है यहाँ पर 1000 पर 35 बच्चे ऐसे होते हैं जो वन एर कंप्रेट होने से पहले ही मर जाते हैं लेकिन बिहार में सबसे कम यानि कि अनपर लोग जादा है वाँ पे तो बिहार की लिटरिसी रेट है 62% अब हम अटेंडिंस देखें आभ लिटरिसी क्यों कम है रीजन है कि वहां पे जो यह एज के बच्चे होते हैं 14-15 यह जो स्कूल्से हैं यह ह्सा और लेकिन बिहार में इसलिए कम है क्योंकि वहांपर सिर्फ 465 EE4 बक्चे स Dafids यह इन सब को एक्स्प्रेम करने का मींस यह है कि सिर्फ हमें अर्णिंग ही नहीं इंकम ही नहीं यह सारे डिवलप्मेंट भी रेखने हैं कि जो मॉटिलेटी रेट है वो कम हो जाए कम से कम बच्चों की डेथ हो लिटरेसी रेट बढ़े अगर लिटरेसी रेट बढ़ेगी तो बच्चों को नॉलेज बढ़ेगी बहुत सारी चीज़ है तो लिटरेसी रेट जो है वो हमारी बढ़नी चाहिए बढ़ना बहुत जरूरी है सिर्फ इंकम ही जरूरी नहीं है यह सारे डिवलप्मेंट भी बहुत जरूरी है तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो मारी फो केरला का देखा जा तो डिवलप्मेंट जादा है लेकिन इंकम में हर्याना का development जादा है सो जस तिंक पर एंकम नहीं होती और चीजहेंश हैं तो सारे पैरेंट्स इसके रिलेटिव सब बहुत खुश होते हैं और एक पैरेंट्स इनके हाथ मुन का बच्चा आया और अभी एक साल भी पूरा नहीं हो उसका बद्य तक सेलिब्रेट नहीं हो और वो मर गया कितना पैनफुल सिटूएशन होती है नेक्स नोट यह तो विच दिस डाटा पर टेंज इस तूट इस टूट इस तो वी आट चौकिंग ओल्टाइम हम पुराने टाइम की बात नहीं कर रहें जो डाटा है तो तूटाउजन सेवंटीन का है इस ऐसेवंटीन यह आफटर इंडिपेंडनेंस वैन आर मेट्रो सिटिजिस अफुल और हाइज बिलिंग तो इसके बाद इसके बात नहीं देख रहें कि मेट्रों सिटीज में हर जगे बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल बिलिंग्स इंडिस्ट्री सब बन चुकी हैं ले And with the infant mortality, mortality rate, यह जो infant mortality हो रही है, यह कभी end नहीं हो रही, खतम नहीं हो पा रही. The last column of table shows around half of the children aged 14-15 in Bihara not attending school beyond class 8. यह जो 8th class के beyond के बच्चे हैं, यह school यह attend नहीं कर रहे, जिसे कि हमने table में पढ़ा. This means that if you went to school in Bihara, nearly half of your elementary classes would be missing. जब आप यह जो basic knowledge है, the literacy rate को बढ़ाने के लिए बच्चों का 14-15 age के बच्चे हैं, इनका school जाना बहुत ज़रूरी है, इनकी basic knowledge इनके पास, इनकी basic education लेने का इनका पूरा right है, वो होना बहुत ज़रूरी है. So those who could have been in school are not there, ऐसे बच्चे, जो school जाहीं नहीं रहे, if this had happened to you, अगर यह आपके साथ होता, so you would not be able to read what you are reading now, तो आप जो आज पढ़ रहे हो, यह भी पढ़ने के रीड में नहीं रहते हैं, so it means, किसी भी country का development से, उसके income से नहीं होता, और भी criteria होते हैं, जिनमें हमें focus करना होता है, like हमारी जो infant mortality rate है, यह कम होनी चाहिए, हमारी literacy rate है बढ़नी चाहिए, ताकि हमारी freedom, security, और जो हमारी girls को लेकर security है, यह किसी भी तरह हैं कि जो हमारी situation से, जिनने हम handle कर सकें, वो भी solve हो सकें.